शोशल मीडिया पर एक पांच साल के मासूम बच्चे का वीडियो लगातार वाइरल हो रहा है कल तक जो बच्चा गली गली में धक्के खा रहा था वो आज वी आईपी गाडियों में बड़े शौक से बिठाया जा रहा है अब बजह भी खास है बता दें की हाल ही में ही पांच साल के अमित की दो मिनिट साल सेगंड की एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें ये बच्चा लोगों को मास्क पहनने के लिए कह रहा है इस वीडियो ने समूचे देश में खोथ हुलसा पैदा कर दिया है हालांकि कई जगहों पर लोगों को जागरूप करने के लिए साइन वोड तो लगाए गए हैं लेकिन फिर भी लोगों को जागरूप करने वाली एजेंसियां वो काम नहीं कर पाई जो इस बच्चे ने अपनी मासूमित के बलबूते पर कर दिखाया बता दें की पांच साल का अमित एक पाईप नूमा लट लेकर मैकलोड गंच के भागसू वाटरफॉल की और जाने वाली एक तंग गली में जाकर खड़ा हो गया था और बहां हर उस राह गेर को टोकना शुरू कर दिया जिसने मास्क नहीं पहन रखा था अमित की इन भूली भाली आदाओं ने गली के एक दुकानदार केलाश्टो भाल को इसकदर अकर्शित किया कि उन्हें इसकी बीडियो बना डाली और फ्रीज से अपने सोशल मीडिया पेज पर शेयर कर दिया ये वीडियो तेजी से वाइरल हुआ और वीडियो में इस बच्चे की मासूम आदाओं का हर कोई कायल हो गया उसकी जागरुकता के किस्से आमोग खास हो गए और मामला परशासन पुलिस तक भी जा पहुंचा पुलिस ने तुरंट वीडियो का संग्यान लिया और ना केबल बच्चे को सम्मानित किया वलकि उसका होसला भी बढ़ाया इस बच्चे ने दो दिन पहले सिखाया कि आपने मास्क नहीं पहना है जो कि एक गल्त बात है और इस बच्चे ने इस महामारी को अपने छोटे से उमर में एक बहुत बड़ी महामारी समझा है लेकिन जो हमारे बड़े बजुर्ग हैं या दूसरे एजड पीपल हैं ये लोग नहीं समझ रहे हैं तो इस छोटे से बच्चे के दिमाग में एक छोटी सी कुछ पीस प्यादा हुई थी आलम ये है कि अब कल तक गली कूचों में घुमने बला अमित आज सभी की नजरों में हीरो बन गया है परशासन ने इसे सर आंखों पर बिठाने का फैसला लिया है तो वही कई अन्ने एंजियो अभी से अमित के सुनहरे विष्चे को लेकर दान पुनने के लिए आगयाना शुरू हो गए हैं तो ऐसे में ये बच्चा लगातार पिलीस वालों को अबजर्व करता रहा और उसने वहीं से सीखा और बाद में इसका वीडियो वाइरल हुआ जिसमें वह सब लोगों को जिन्होंने मास्क नहीं पहना हुआ है उनको कहरा है कि आप मास्क पहनो आपने मास्क क्यों नहीं पहना है वहीं पुलिस विभाग ने पांच वर्षी अमित को अपने जागरुकता भियान का प्रहरी बनाया है जो बहुत बड़ी बात है अगर बच्चे इस तरह से जागरुक हैं तो अन्य राज्यों से आने बाले प्रेटकों को भी COVID-19 नेमों को लेकर जागरुक होना चाहिए ताकि हमारा भी कोरोना से बचाव हो और दूसरे लोगों का भी ETV भारत हिमाचल प्रदेश के लिए धर्मशाला से मनोश्तिमान की रिपोर्ट